नमस्कार दोस्तों, हमारी यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं महादेव के चमत्कारी कुछ घटना के बारे में। दिन में तीन बार रंग बदलता है ये चमत्कारी शिवलिंग, ये है इसके पीछे की कहानी। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें और हाँ, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलें और हाँ, कमेंट में ज़रूर लिखें हर हर महादेव। आज सावन का महीना ख़त्म हुआ, आज सावन का दूसरा महीना भी ख़त्म हो गया और पूरे देश में भगवान शिव की आराधना में लगा हुआ है। विश्व में भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंग है और कई उनके दिव्य शिवलिंग भी है। ऐसे ही एक दिव्य और चमत्कारी शिवलिंग से हम आपको रूबरू कराने जा रहे हैं। यह शिवलिंग ग्वालियर के कुछ किलोमीटर दूर मुरैना में है, जहां इसे नर्मदेश्वर महादेव के नाम से जाना जाता है। भारत में इस जगह है मनसापूर्ण शिवलिंग हजारों साल पुराने मंदिर से जुड़े हैं कई रहस्य जो अब तक नहीं सुलझे। इस दिव्य शिवलिंग की खासियत है कि यह शिवलिंग दिन में तीन बार अपना रंग बदलता है। यहाँ मांगी गई मुराद महादेव पूरी करते हैं और यहाँ आप महादेव को अपने करीब पाएंगे। महादेव नाके के पास स्थित कोतवाली पंडाव में नर्मदेश्वर महादेव मंदिर की प्रतिमा दिन में तीन बार रंग बदलती है। एक सौ पंचोत्तर साल पुराने मंदिर की मान्यता है कि यहाँ हर मनोकामनाएं पूरी होती हैं। निशांत को मिली औलाद को बनाने वाला मंदिर पुजारी के अनुसार मंदिर की स्थापना एक निशांत दंपति ने कराई थी। इसके बाद उन्हें संतान सुख प्राप्त हुआ था। नर्मदेश्वर महादेव मंदिर पर धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन निरंतर चलता रहता है। पुजारी अशोक शर्मा के अनुसार प्रतिमा सुबह, दोपहर, शाम कोई कथई नीला एवं हरा रंग बदलती है। अब इसका रहस्य कोई पता नहीं कर पाया है। भक्तजन यहाँ महाशिवरात्रि पर अभिषेक की रात्रि जागकर भी करते हैं। बरगद की पेड़ बना है ये अनोखा शिव मंदिर। अज्ञातवास में पांडवों ने यहीं छुपाए थे अपने अस्त्र शस्त्र। अब भी यह माना जाता है कि सच्चे मन के मुराद मांगने पर पूरी होती है। सावन में मान्यता तौर पर पूजा अर्चना होती है, लेकिन सोमवार को भक्त की भीड़ कुछ ज़्यादा ही रहती है। महाशिवरात्रि पर सुबह चार बजे से लेकर आधी रात तक पूजा अर्चना होती है। इसके बाद रात्रि जागकर एवं भंडारे भी होते हैं। सावन में रहती है भक्तों की भीड़। सावन में इस मंदिर में पूजा करने का अपनी ही महत्व है। लोग बताते हैं कि यहाँ सावन में पूजा करने से भगवान नर्मदेश्वर महादेव मुरादें पूरी करते हैं। इसीलिए यहाँ सावन के पूरे महीने में पूजा पाठ होती रहती है। सोमवार के दिन तो यहाँ अलग ही नज़ारा होता है।
दोस्तों, नर्मदेश्वर ऐसी चमत्कारी जगह है जहां हर की चीज़ सच्चे मन से और सच्ची भक्ति से मांगी जाए तो महादेव उसकी मनोकामनाएं जरूर पूरी करते हैं। नर्मदेश्वर आप भी यात्रा कीजिए और महादेव की पूजा अर्चना कीजिए ताकि आपकी महादेव मनोकामनाएं पूर्ण करे। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो हमारी अच्छी लगी हो, जो उसके मंदिर के बच्चे नहीं हो रहे थे, महादेव के सच्चे दिल से भक्ति की तो उसके घर बच्चे भी हुए। अगर दोस्तों आपको यह घटना हमारी अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलें और हाँ, कमेंट में ज़रूर लिखें हर हर महादेव, हर हर महादेव।